अस्सलाम वालेकुम आज मैं हाज़िर हूँ नई रेसिपी के साथ। आज आप लोग देख रहे होंगे, यह है मेरे पास ojri। आज मैं ojri बनाऊंगी और आप लोगों को पहले तो इसको वॉश करना दिखाऊंगी और फिर इसको पकाना सिखाऊंगी। और ये देखिए आप लोग, ये मेरे पास दो ojri हैं और इनको मैंने इस तरह रखा है। मैं आपको दिखा दूँ इसकी लुक, ताकि बाद में साफ़ होके फिर मैं इसकी लुक दिखाऊंगी आपको, और साथ साथ मैं इसको साफ़ भी करूँगी और आपको इसका तरीका भी बताऊँगी। आप लोग देख सकते हैं। अब मैं सबसे पहले इसके पीसेस करूँगी। ये देखिए, ये Bakre ki ojri है, दो अदद Bakre ki ojri हैं। इसको मैं इस तरह पीसेस में काट लूँगी। मेरे साथ मेरी वालदा हेल्प करवाएंगी। आप लोग देख रहे हैं, इस तरह ये पकड़ पकड़ के मैं काटती जा रही हूँ। इसके तकरीबन छोटे ज़्यादा पीस नहीं करने। आप लोग देख रहे हैं कि इस, इसका कितना मैं पीस कर रही हूँ। तकरीबन एक ojri के तकरीबन चार से पाँच पीसेस होंगे। आप लोग देख रहे हैं। ये मैंने पानी गर्म कर दिया हुआ है, बिल्कुल पकता हुआ ये पानी है। इसमें मैंने एक पीस डाला। इसको दो से तीन सेकंड के लिए मैं इसको हिलाऊंगी, इसमें छुरी के साथ देख लें, क्योंकि पानी बहुत ही गर्म है। सारी ojri को मैं इसी तरह एक एक करके ही धोऊंगी, सारी को इकट्ठी नहीं डालूंगी वरना ये इकट्ठी हो जाती है। इसको अब मैं गर्म पानी से फ़ौरन ही निकाल लूँगी दो सेकंड के अंदर। अब आप लोग ये देख रहे हैं, ये मैं हाथ की मदद से इस तरह ये उतार रही हूँ, ये साथ साथ साफ़ होता जाएगा। देखिए, ये इस तरह साफ़ होती जाएगी। इस तरह वन बाय वन पीस करके मैं इसका पानी में डालूँ, गरम कर, गरम पानी में, और इसी तरह ये मैं सारे इस तरह उतारती जाऊँगी। आप लोग आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ। आज मैं इसको वॉश करने का भी तरीका और पकाने का भी तरीका आपको दिखा रही हूँ। ये देखें, छुरी की मदद से भी इस तरह मैं इसको अच्छी तरह से साफ़ कर रही हूँ। Bakre ki ojri मैदे के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये देखिए, इस तरह इसको आहिस्ता आहिस्ता छुरी की मदद से रगड़ के हल्के हाथों से ये सारा उतरता जाएगा, क्योंकि पानी बहुत गर्म है। पानी में तकरीबन दो से तीन सेकंड के लिए मैं रखूँगी और इस तरह इसको साफ़ करती रहूँगी और साथ साथ मैं आपको दिखाती रहूँगी। ये देखिए, ये एक पीस इस तरह बनकर साफ़ हो चुका है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ। पहले इसकी लुक देखिएगा और बाद में देखिएगा। अब ये सारी मैंने साफ़ कर ली अच्छी तरह से। अब मैं इसको मज़ीद वॉश करने से पहले मैं इसके पीसेस आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, इस तरह मैंने पीसेस कर लिए हुए थे। ज़्यादा छोटे पीसेस नहीं थे, बाद में मैं इसकी कटिंग करके छोटे पीसेस करूँगी। ये देखिए, साफ़ सुथरी हो चुकी हुई है। अब इसकी स्मेल ख़त्म करने के लिए मैं बताऊंगी। ये देखिए, ये इसका गंद सारा उतार दिया हुआ मैंने। इसको अच्छी तरह मैंने साफ़ कर लिया था। ये इस तरह इसकी लुक आ गई हुई है। अब इसकी महक ख़त्म करने के लिए मैं इसमें आटा डाल रही हूँ। ये मेरे पास पाँच चम्मच यानी कि फाइव टेबल स्पून आटा है। इसको मैं अच्छी तरह से, ये देखिए आप, अच्छी तरह से इसको मलूँगी। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट मैं इसको मलूँगी। आप लोग देख रहे हैं। इसको ज़रा ज़ोर से अच्छी तरह आटे की वजह से इसकी महक ख़त्म हो जाती है। जब ये अच्छी तरह से मैं इसको मार लूँगी, ये देख लें, मैं दोनों हाथों की मदद से इसको अच्छी तरह से ज़ोर ज़ोर से माल रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से इसकी महक बिल्कुल ख़त्म हो जाए। अगर महक ख़त्म ना हो तो हंडिया अच्छी नहीं बनेगी। ये इस तरह अच्छी तरह से मैं इसको माल के फिर मैं इसको वॉश करती हूँ, वो भी मैं आपको साथ साथ दिखाती हूँ। या मैं इसको अच्छी तरह से वॉश कर रही हूँ। इसको एक पीस, एक एक पीस को पकड़ के इस तरह अच्छी तरह से धोना है। अगर इसमें कोई गंद वगैरह रह गया तो वो हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि हमने आटा जो आट, आटा जो यूज़ किया है उसकी वजह से इसकी स्मेल नहीं आएगी। अब मैं इसके पीसेस कर रही हूँ। इसके ज़्यादा छोटे पीसेस नहीं करने हैं। मैं आपको साथ साथ दिखा रही हूँ। ये इसके इस तरह छोटे छोटे पीस हैं, ज़्यादा छोटे नहीं हैं। मैं आपको इसको खोल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह से इसके पीसेस करने हैं। और ये देखिए कितनी साफ़ सुथरी बन गई हुई है। मैंने अच्छी तरह से इसको वॉश किया है। इसके लिए जो मसाला चाहिए होगा उसमें तीन अदद बड़े प्याज हैं, तीन अदद बड़े टमाटर हैं, एक पूरा लहसुन है और ये अदरक का पीस है। ये सारा मसाला मैं ग्राइंड करूँगी और ग्राइंड करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि हमने भूननी है इसलिए ये मसाला, ये देखिए, ये इस तरह मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस करके रख लिए हुए हैं।
ये बिल्कुल साफ़ सुथरी हो चुकी हुई है। आपको मैंने बता दिया था दो अदद ओजरी हैं और ये इसका मसाला मैंने ग्राइंड कर लिया। अब मैंने एक प्रेशर लिया है, उसमें मैंने मसाला डाला है। अब ये मैं ओजरी ये इसमें डाल रही हूँ। तकरीबन इसमें ओजरी डाल के हम एक गिलास पानी डालेंगे। और इसको अच्छी तरह से देखें, मैंने एक गिलास पानी डाला है और इसमें फिर अब मैं मसाले ऐड करूँगी। उसमें जाएगा नमक। ये मैंने नमक है वन टेबल स्पून यानी कि एक चम्मच भर के मैंने लिया है। ये मेरे पास खुला नमक है और इसके अलावा ये मेरे पास ज़ीरा है, आधा चाय का चम्मच, हाफ़ टी स्पून और ये मेरे पास है लाल पिसी हुई मिर्च, ये डेढ़ चम्मच है यानी कि one and half table spoon पिसी हुई लाल मिर्च और इसके साथ है ये हल्दी, ये है हल्दी हाफ़ टी स्पून ये भी इसमें ऐड करूँगी। आप लोग मसाले देख रहे हैं, ये मसाले इसमें जाएंगे। ये सारे मसाले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके साथ साथ इसमें साबुत मसाले भी मैं ऐड करूँगी खुशबू के लिए। एक बड़ी इलायची है, कुछ दालचीनी के पीसेस हैं आप लोग देख रहे हैं। और साथ ही ये मेरे पास छोटी आ, काली मिर्चें हैं ये और इसके साथ बादियान का फूल है। तकरीबन ये दस से बारह काली मिर्चें हैं, साबुत काली मिर्चें, ये भी इसमें ऐड कर दूँगी। अब इसको मैं मिक्स करके इसको प्रेशर लगा दूँगी तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए। मैं अब पंद्रह मिनट बाद इसको प्रेशर को खोलूँगी, फिर मैं आपको इसकी लुक दिखाऊँगी। आप लोग देख रहे हैं मैंने इसको प्रेशर को खोल दिया। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये देखिए ये गल चुकी हुई है।
ये देख रहे हैं, ये बिल्कुल गल चुकी हुई है। अब मैं इसका पानी खुश्क करूँगी और इसको फिर अच्छी तरह भूनूँगी। आप लोग देख रहे हैं, इसका पानी है तकरीबन एक आधा गिलास पानी है इसमें। इसको मैं साथ साथ ये देखिए, मैं इसको अच्छी तरह से भूनूँगी। इसका पानी खुश्क करके फिर इसमें हम ऑयल डालेंगे। वो भी मैं आपको साथ साथ ये मैंने इसमें तकरीबन एक प्याली ऑयल डाला है। आप लोगों के सामने मैं डाल रही हूँ, आप लोग देख रहे हैं, क्योंकि हमने इसको भूनना है। ये मैंने इस तरह तीन मेरे पास ये चम्मच थे, मैंने इस तरह डाले हैं। ये छोटे ऑयल डालने के लिए मैंने ये छोटा चम्मच रखा हुआ है। अब मैं इसको अच्छी तरह से भूनूँगी। इसको जितना हम अच्छी तरह भूनेंगे, उतनी ही इसकी महक ख़त्म होगी और महक नहीं आएगी। आप लोग देख रहे हैं, साइडों से भी उतारती जा रही हूँ और इसको अच्छी तरह से भूनती जा रही हूँ। पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे इसको अच्छी तरह से भूनने में। ये भुनी हुई माशाल्लाह से, ये देखिए, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और इसकी महक भी नहीं आएगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा, इसकी महक बिल्कुल भी इंशाल्लाह नहीं आएगी। आप लोगों को मैं साथ साथ दिखा रही हूँ। ये देखिए घी ऊपर आ रहा है। मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको साथ अच्छी तरह भूनूँगी। सादा पानी मेरे पास रखा हुआ है, उसको मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डालकर इसको ऐसे भून रही हूँ। तकरीबन तीन से चार दफ़ा थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करना है। अब ये मेरे पास पिसा हुआ खुशक धनिया है, ये मैंने खुशबू के लिए इसमें ऐड किया एक चम्मच। अब फिर मैं इसको अच्छी तरह से भून रही हूँ। इसको हम जितनी अच्छी तरह से भूनेंगे उतनी ही ये अच्छी बनेगी। मैंने आपको इसके वॉश करने का भी तरीका बता दिया है और भूनने का भी तरीका बता दिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालती जा रही हूँ और इसको अच्छी तरह से भूनती जा रही हूँ। माशाल्लाह से इस की लुक देखिएगा। अब फिर से मैं पानी डाल रही हूँ।
अब ये भुन चुकी हुई है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे और फिर मैं आपको इसकी लुक दिखाती हूँ। ये देखिए जी, ये बनकर रेडी हो चुकी हुई है। इस पर मैंने हरा धनिया डाल दिया। आप लोग इसकी लुक देखिए। अगर आप लोग इसमें गरम मसाला ऐड करना चाहें पिसा हुआ तो वो भी हाफ़ टी स्पून ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें गरम मसाला पिसा हुआ ऐड नहीं किया। आप लोग देख रहे हैं। आप लोग बनाइएगा ज़रूर, मुझे कमेंट्स में बताइएगा और मेरी वीडियोस को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह अब हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
Like and subscribe my channel and press the bell icon.